हेलो एवरीवन, आज डेट है सेवन्थ ऑफ फरवरी 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि आपको जाकर के मैप में सबसे पहले शेषाचलम हिल या फिर फॉरेस्ट को जाकर के व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था तुंगभद्रा रिवर से रिलेटेड। तो तुंगभद्रा रिवर को अगर हम मैप में व्यू करें तो आप सभी को पता है हमारे साउथ इंडिया की एक इंपॉर्टेंट रिवर है कृष्णा रिवर। कृष्णा रिवर की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी के रूप में फ्लो होती है तुंगभद्रा रिवर। तुंगभद्रा रिवर का ओरिजिन होता है कर्नाटका स्टेट से। वहाँ पर दो small river Tunga river and Bhadra river बाद में मर्ज होकर के तुंगभद्रा रिवर के रूप में फ्लो होती है। लास्ट में ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश स्टेट की जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर जाकर के तुंगभद्रा रिवर कृष्णा रिवर में मर्ज हो जाती है। The Hindu का अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे फ्रंट पेज पर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो हमारे ancient monuments and archaeological sites के जो रिमेन्स हैं उससे रिलेटेड है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि हमारे ancient monuments and archaeological sites के रिमेन्स को प्रोटेक्ट करने के लिए 1958 में एक एक्ट बनाया गया था। फिर 2010 में इस एक्ट में कुछ चेंज किया जाता है और इसमें डिसाइड किया जाता है कि जो भी हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं या आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं उसको दो एरिया में कैटेगराइज कर दिया गया कि उस मॉन्यूमेंट की 100 मीटर रेडियस जो है उसको प्रोहिबिटेड एरिया के रूप में डिक्लेयर कर दिया गया और 300 मीटर रेडियस जो है उसको रेगुलेटेड एरिया के रूप में डिक्लेयर कर दिया गया। मतलब यहाँ पर आपको कुछ भी कंस्ट्रक्शन करना है तो आपको पहले अप्रूवल लेना होगा, तब जा करके यहाँ पर आप कुछ एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते हो। यहाँ पर मैप के थ्रू आप इस तरीके से समझिए, मान लो यहाँ पर हमारा कोई मॉन्यूमेंट है और इसकी जो 100 मीटर जो रेडियस है इसको हमने प्रोहिबिटेड एरिया और ये जो 300 मीटर की जो रेडियस है इसको रेगुलेटेड एरिया के रूप में डिक्लेयर किया। इस आर्टिकल में ये बात बोली गई है कि 2010 में ये जब अमेंड हुआ था तो इसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के कोई भी जो एक्सपर्ट है वो अपना क्या व्यू रखते हैं उसको इसमें इंसर्ट नहीं किया गया था। मतलब ये जो डिसीजन लिया गया 100 मीटर और 300 मीटर रेडियस वाला, इसमें किसी भी एक्सपर्ट ने नहीं बोला था कि कोई भी मॉन्यूमेंट्स के आसपास इस तरीके से आप एरिया डिक्लेयर करो। अभी प्रेजेंट टाइम में एक स्टैंडिंग कमेटी है वो अपनी रिपोर्ट लेकर के आई है। इसके अलावा जो कल्चर मिनिस्ट्री के सीनियर ऑफिशियल ने ये बोला है कि अभी प्रेजेंट टाइम में अमेंड करने की बात की जा रही है दोबारा से इस एक्ट में, और ये जो 100 मीटर और 300 मीटर की जो लिमिट है उसको दोबारा से दोबारा से अमेंड किया जाएगा। और ये जो एक्ट है उसके सेक्शन 20 ए में चेंज कर, चेंज करने की कोशिश की जा रही है, जिसके बेसिस पर जो प्रोहिबिटेड एरिया और रेगुलेटेड एरिया जो है उसको अब एक्सपर्ट के थ्रू उसको डिसाइड किया जाएगा। मतलब एक्सपर्ट अपने व्यू देंगे तब जाकर के अब इसमें डिसीजन होगा कि मॉन्यूमेंट्स के आसपास वाले एरिया को हम किस तरीके से रेगुलेट कर सकते हैं।
Next important news, 5 states में हमारे इलेक्शन होने वाले हैं और इसको लेकर के इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कुछ रिलैक्सेशन दी है। आप इंडोर वेन्यू में अपनी 50% तक कैपेसिटी तक वर्क कर सकते हो, अटेंडेंस यहाँ के लोगों की इतनी एक तरीके से रेगुलेट कर सकते हो, और जो ओपन ग्राउंड है वहाँ पर आप क्या कर सकते हो 30% तक। इसके अलावा रोड शो और जो प्रोसेसन है उनके ऊपर कंटिन्यू नहीं रखा जाएगा, उनके ऊपर बैन जो है वो रेगुलर रखा गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है लता मंगेशकर। आप सभी को पता है हमारी जो सिंगर इंडस्ट्री है, सिंगिंग इंडस्ट्री है, उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंस था उनका। 92 एज में उनकी डेथ हो गई कल, और हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2 डेज़ का नेशनल मॉर्निंग डिक्लेयर किया है। ओके, आप सभी को पता है कि 73 ईयर्स जो है उनका रिकॉर्ड ब्रेकिंग करियर रहा है। उनको बहुत सारे अवार्ड मिले, बहुत सारा उन्होंने एक तरीके से सिंगिंग इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो लता मंगेशकर एक जो प्रेस्टिजियस जो पोस्ट होती है वो उनको दी जाती है। इनके बारे में जो हमारा पेज नंबर 9 है या 8 है उसके बारे में कंप्लीट इनके बारे में डिस्कस कर रखा है। वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि इनको अब तक कौन-कौन से अवार्ड मिल चुके हैं, कौन-कौन से कब इन्होंने अपने करियर की स्टार्टिंग की थी, वो सब कुछ वहाँ पर राइट डाउन कर रखा है। Next important news page number 2 पर यहाँ पर इमेज शो कर रखी है कि हमारा दिल्ली वाला जो एरिया है वहाँ पर पोल्यूशन जो है वो रेगुलर बना हुआ है। तो इमेज के थ्रू शो कर रखा है कि जो यहाँ देखो स्मोक सोर्ट जो, अ, इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है ताकि एक तरीके से पोल्यूशन को कर्ब किया जा सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पेज नंबर 3 पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है सिर्फ जनरल अवेयरनेस के लिए है। आर्टिकल है नीट एग्जाम से रिलेटेड। एक, एक स्टूडेंट जिन्होंने जब एग्जाम दिया, जब उन्होंने अपनी जनरल कैटेगरी फिल की, उसके बाद में उन्होंने जब रिजल्ट आया तो उन्होंने अपने ओबीसी कोटा को अप्रूवल लेने की कोशिश की। हालांकि पहले जो एनटीए है उन्होंने मना किया, अब फिर वो हाईकोर्ट जाती हैं, हाईकोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दिया है स्टूडेंट की प्ली को कि इस तरीके से अगर आप अपनी कैटेगरी चेंज करते हो तो जो रिजल्ट है वो उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा। इसके, इसको, इस न्यूज़ को इसलिए डिस्कस किया गया है कि आप कोई भी एग्ज़ाम के फॉर्म फिल करो तो बिल्कुल अवेयरनेस के साथ में आपको फिल करना है, बाद में ऐसा ना हो कि सिलेक्शन हो और आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी माइनर मिस्टेक की वजह से वो सिलेक्शन को खोना पड़े। अभी यूपीएससी का नोटिफिकेशन निकला हुआ है, आपको वो सारे जो क्राइटेरिया जो इम्पोर्टेंट है, जैसे कि अपना, आपका जो सर्टिफिकेट है, स्पेसिफिक ओबीसी सर्टिफिकेट जो है वो 3 ईयर्स ओल्ड नहीं होना चाहिए, तो आपको उसको अप्रूवल करवाना है, रिन्यू करवाना है, जो भी करवाना है ना वो अच्छे से करवा के फिर आपको फॉर्म, फॉर्म को फिल करना है। ओके, ताकि कुछ बेसिक मिस्टेक ना हो जिसकी वजह से बाद में आपको, बाद में आपको परेशानी उठानी पड़े। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पेज नंबर 4 पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो उड़ीसा के एक टाइगर रिजर्व को लेकर के है।
सात कोशिया टाइगर रिजर्व, यहाँ पर कुछ जो विलेजर्स हैं उनको एक तरीके से उनका जो हैबिटाट है उसको चेंज करने की कोशिश की जा रही है, उनको यहाँ से ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है ताकि रीलोकेट किया जा रहा है विलेजर्स को, विलेजेस को, ताकि यहाँ के जो टाइगर हैं उनको एक तरीके से उनको और ज़्यादा एरिया मिल चुके, मिल सके। क्योंकि जब 2018 में यहाँ पर से रीलोकेट किया गया तो यहाँ पर जो टाइगर लाया गया उसकी वजह से जो भी यहाँ पर विलेजेस थे उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हुई। तो यहाँ पर जो भी टाइगर जब यहाँ पर लाया गया तो उसको वापस रिलोकेट किया गया और यहाँ पर अब कोशिश की जा रही है कि जो भी विलेजेस हैं उनको हटाया जाए और दोबारा से यहाँ पर रिलोकेट किया जाए। तो 2018 में यहाँ पर रिलोकेट किया गया था, ये आपको ध्यान में रखना है। कल हमने सरिस्का के बारे में भी डिस्कस किया था कि सरिस्का में जो है वो रणथंभौर नेशनल पार्क से टाइगर जो है वो रिलोकेट किया गया था। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यू, मतलब ये सातकोशिया टाइगर रिजर्व जो है ना वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर प्रोजेक्ट टाइगर की बात की गई है, इसके अलावा नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की बात की गई है। इसके बारे में हम कुछ बेसिक फैक्ट्स देख लेते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर की अगर हम बात करें तो 1973 में ministry of environment forest and climate change ने ये इस स्कीम को, इस ये जो भी पॉलिसी है इसको स्टार्ट किया था और ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसका मेन काम ये है कि जो भी स्टेट्स में टाइगर की पॉपुलेशन है उनको कंजर्व किया जाए और इंडिया में जो टाइगर रिजर्व है वो डिक्लेयर किया जाए उन एरिया को, ताकि टाइगर की जो पॉपुलेशन है उनको सेंट्रल असिस्टेंस के थ्रू हम प्रोटेक्ट कर सकें। ये जो प्रोजेक्ट है इसको एडमिनिस्टर किया जाता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की अगर हम बात करें तो स्टेचुरी बॉडी है, ministry of environment forest and climate change के अंडर आती है। 2005 में एस्टेब्लिश किया गया था और टाइगर टास्क फोर्स की रिकमेंडेशन के बेसिस पर उनको फॉलो करते हुए इसको एस्टेब्लिश किया गया था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के जो भी प्रोविजंस हैं इट वाज कंस्टिट्यूटेड, मतलब 1972 का जो आर्टिकल है, जो एक्ट है, उसके अंडर इसको कंस्टिट्यूट किया गया था और फिर 2006 में इसको अमेंड किया गया था ताकि इसको और ज़्यादा पावर दी जा सके, ताकि ये टाइगर कंजर्वेशन में अपने आप को स्ट्रेंथन कर सके। Next important news page number 5 पर, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो शेषाचलम टाइगर, शेषाचलम जो फॉरेस्ट है उनको लेकर के है। शेषाचलम जो फॉरेस्ट है वहाँ पर एक तिरुपति के फोटोग्राफर ने, एक, एक तिरुपति फोटोग्राफर, उन्होंने एक फ़ोटो क्लिक की और इसमें ये जो फ्लाई स्पीसीज है, एक ड्रैगन फ्लाई स्पीसीज को उन्होंने कैप्चर किया है। ओके, ये जो ड्रैगन फ्लाई, ड्रैगन फ्लाई जो है जिसको ब्लैक पर्चर के नाम से जानते हैं, शेषाचलम जो हिल रेंजेस हैं उनमें फर्स्ट टाइम में इनको शो किया गया, मतलब पहली बार वो यहाँ पर दिखी है। अगर हम बात करें तो सर्दन यूरेशिया और जो होल ऑफ अफ्रीका है उनमें काफ़ी ज़्यादा संख्या में ये पाई जाती है, ये जो इस तरीके की ब्लैक ग्राउंड स्कीमर जो है, ओके, जिसको लीस्ट कंसर्न के में डेजिग्नेटेड दिया गया है। इंडिया में भी कर्नाटका और आंध्र प्रदेश का जो कोस्टल एरिया है उनके फॉरेस्ट लोकेशन में इनको साइट किया जाता है। लेकिन अगर हम बात करें तो शेषाचलम जो रेंजेज है वहाँ पर पहली बार इनकी जो अपीयरेंस है वो देखने को मिली है।
आप सभी को पता है शेषाचलम रेंज जो है, आज हमने क्वेश्चन भी पूछा है और प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ में है। पुष्पाराज मूवी, साउथ की मूवी, अल्लू अर्जुन की मूवी आपने व्यू की होगी और नई भी व्यू की होगी तो आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा हिट कर रही है आजकल पुष्पाराज झुकेगा नहीं। ओके, तो इसलिए न्यूज़ में है शेषाचलम और यहाँ पर आज हमने क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया है और यहाँ पर शेषाचलम को लेकर के न्यूज़ भी आई है। ओके, जब भी आप किसी चीज़ को स्टडी करो तो इस तरीके से आप रिलेट करके देख सकते हो कि वहाँ पर जो रेड सैंडलवुड है उसका एक तरीके से इलीगल उसका ट्रांसपोर्ट किया जाता है, इसकी वजह से वो मूवी सारी की सारी उसके ऊपर रेड सैंडलवुड जो लकड़ी है उसके ऊपर बेस्ड है। Okay, next important news page number six पर, एडिटोरियल पेज पर, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो फाइव जी टेक्नोलॉजी को लेकर के है। हमारा जो बजट है उसमें डिस्कस किया हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने कि इस साल जो है 2022-23 तक हम फाइव जी मो-, मोबाइल फ़ोन सर्विसेज जो हैं उसको रोल आउट करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए जो प्रोसीजर है उसको हम स्टार्ट करेंगे ताकि जो भी हमारी टेलीकम्युनिकेशन जो इंडस्ट्री है वो इसमें बेसिस इसमें पार्टिसिपेट करें और ये जो भी ऑप्शन है फाइव जी टेलीकम्युनिकेशन ऑप्शन जो है वो हम रेगुलेट कर पाएँ। यहाँ पर राइटर का ये बोलना है कि जो भी हम फ्रीक्वेंसी सेट करें उसको लेकर के कंसर्न आपको ध्यान में रखना है कि क्या-क्या इशू हो सकते हैं। जो भी हमारी फ्रीक्वेंसी सेट की जाए वो हमारी जो ट्रांसपोर्ट है या फिर एयर ट्रांसपोर्ट जो है उस, उस इंडस्ट्री को इफेक्ट ना करे, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी हमने यूएसए में इस इशू को देखा कि वहाँ पर फाइव जी टेक्नोलॉजी को इंस्टॉल किया गया, लेकिन फाइव जी टेक्नोलॉजी के जो बैंड हैं और इसके अलावा air technology, air transport technology की जो बैंड है वो काफ़ी पास-पास थे, जिसकी वजह से जो कंसर्न है वो इशू होते हैं कि जब भी कोई एयरवे जो है वो वहाँ पर आ रहा है, अपना जो लैंडिंग कर रहा है या फिर एक तरीके से उड़ान भर रहा है, उस टाइम में जो उनके कम्युनिकेशन में जो गैप आता है उसकी वजह से जो हमारे एयरप्लेन जो है वो क्रैश हो जा हो सकते हैं। तो इस इशू को आपको सेट करना है, जो भी फ्रिक्वेंसीज हैं उनको फिक्स करने के लिए सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना है ताकि इस, इस तरीके के जो इशू हैं वो सामने ना आए। यूएसए में जब ये इशू देखने को मिला तो हमारे इंडिया ने भी अपनी कुछ फ्लाइट जो हैं उनको सस्पेंड कर दिया था, क्योंकि इससे कुछ क्रैश जैसे जो इशू हैं वो सामने आ सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, यहाँ पर जो आर्टिकल है वो आप सभी को पता है कि कर्नाटका में अभी एक इशू चल रहा है हिजाब को लेकर के। कर्नाटका की कुछ उडुपी वहाँ का एक डिस्ट्रिक्ट है और वहाँ की जो कॉलेजेस हैं उन्होंने ये बोला कि आप जो हमारी यूनिफॉर्म है उसके अकॉर्डिंग अपनी यूनिफॉर्म को कैरी करोगे या वियर करोगे। इसमें जो भी आपकी, जो भी आप हेड स्कार्फ पहनते हो या इसके अलावा जो आप हिजाब पहनते हो इसको आप पहन करके नहीं आ सकते, क्योंकि यह हमारी जो यूनिफॉर्म जो है उसको, उसके जो भी गाइडलाइंस हैं उसको ब्रीच करती है। आप सभी को पता है कि इसमें कर्नाटका गवर्नमेंट ने जो भी उनका एजुकेशन एक्ट है 1983 का, उसका भी ध्यान उन्होंने रखा। उसके बाद में उन्होंने बोला कि उसमें बोला गया है कि जो भी जो भी ड्रेस कोड सेट किया जाएगा उसी के अकॉर्डिंग सभी जो स्टूडेंट हैं वो अपनी यूनिफॉर्म को कैरी करेंगे। कल हमने देखा कि कर्नाटका गवर्नमेंट ने भी ये स्टेटमेंट दिया कि यहाँ के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये पहना जाना चाहिए। राइटर का ये बोलना है कि हमारा जब डिस्कशन हो रहा था कॉन्स्टिट्यूशन में, तब भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के टाइम जब डिस्कशन हो रहा था तब भी ये डिस्कस हुआ था और आर्टिकल 25 के तहत हमें जो है वो एक तरीके से इक्वलिटी देने की कोशिश की जाती है और रिलीजन में सभी को फ्रीडम देने की कोशिश की गई है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के केस के बारे में भी बताया गया है, सितूर मुट केस। सितूर मुट केस में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली थी 1954 में कि जो भी किसी रिलीजन के जो भी डॉक्ट्राइन होते हैं वो किसी रिलीजन के साथ में इंसर्ट हो जाते हैं। मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्कशन किया गया था रिलीजियस फ्रीडम के ऊपर, जिसमें ये बोला गया था कि इसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस जो हैं वो ट्रेडिशनली जो हैं अपने रिलीजन में अपने फेथ के साथ में एक तरीके से इंसर्ट होती हैं और आर्टिकल 25 तो आपको एक तरीके से अप्रूवल ही देता है। अगर इसके अलावा इंडियन एक्सप्रेस में भी इसको लेकर के अच्छे से डिस्कस किया गया था और वहाँ पर भी एक आर्टिकल, वैसे देखो अगर हम देखें तो इस तरीके के जब भी रिलीजन बेस्ड जो डिस्कशन होते हैं वो केस टू केस वेरी करते हैं। एयरफोर्स में एक पर्सन था, उन पर्सन के ऊपर उनकी जो बियर्ड जो थी उनको रिमूव करवा दिया गया। मुस्लिम पॉपुलेशन से, मुस्लिम रिलीजन से वो बिलोंग करते थे, लेकिन सिख कम्युनिटी को एक तरीके से अप्रूवल दिया जाता है कि आप रेगुलेट कर सकते हो। वैसे हमारी जो आर्मी फोर्सेज जो होती हैं वहाँ पर बियर्ड रखना मना होता है, लेकिन रिलीजन के बेसिस पर अप्रूवल दिया जाता है। मुस्लिम जो कैटेगरी से या मुस्लिम रिलीजन से जो बिलोंग करते थे उनके लिए ये बोला गया, बाद में केस में ये बात सामने आई कि मुस्लिम जो समुदाय है, मुस्लिम जो कम्युनिटी है, उसमें कहीं भी ये नहीं बोला गया है कि आपको बियर्ड रखनी है, जबकि जो सिख कम्युनिटी है उसमें एक तरीके से इंसर्ट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं है कि उनके खिलाफ में ही आंसर आए हैं, उनके साथ में भी हमारी जो जुडिशरी है उन्होंने रिजल्ट दिए हैं। 2016 या 17 में नीट का जब एग्जाम कंडक्ट हो रहा था उससे पहले जो सीबीएसई है उन्होंने कुछ गाइडलाइंस दी। सीबीएसई ने ये बोला कि जो भी अपनी यूनिफॉर्म कोड है वो आपको फुल स्लीव कपड़े नहीं पहनने हैं, आपको है अपने हेड को कवर करके नहीं आना है। लेकिन बाद में ये जो नोटिफिकेशन है वो जाता है कोर्ट में, कोर्ट डिसीजन देती है कि रिलीजन में जो भी आपकी उनकी प्रैक्टिसेस हैं वो वायलेट नहीं होनी चाहिए, चाहे आपको जो भी एग्जाम सेंटर है वहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा व्यवस्था करनी पड़े ताकि जो रिलीजन बेस्ड जो, जो आपकी कस्टम्स है वो भी रेगुलेट हो सके और एग्जाम भी अच्छे से कंडक्ट हो सके। तो इस तरीके के यहाँ पर बताया गया है कि केस टू केस जो जुडिशरी का जो भी रिजल्ट रहता है वो अलग रहता है। तो अब इसमें जो हिजाब को लेकर के प्रोटेस्ट चल रहा है उसमें जुडिशरी क्या आंसर देती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है पेज नंबर सेवन पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को इंडिया का जो रिटर्न देखने को मिल रहा है सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की तरफ वो इम्पोर्टेंट है। राइटर का ये बोलना है कि हम उनकी तरफ लौट रहे हैं वो अच्छी बात है, अगर हम इंगेजमेंट नहीं करेंगे तो इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा। अब सभी को पता है कि central Asian countries resources basis पर अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम रीजनल स्टेबिलिटी और पीस के तौर पर अगर हम सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को देखें तो भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा यहाँ पर इशू चल रहा है। अब सभी को पता है कि इंडिया के लिए सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ की तरफ लौटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया। एक कारण तो ये है कि रिसोर्सेज बेसिस, दूसरा कारण ये है कि अफगानिस्तान में पीस और स्टेबिलिटी को लेकर के यहाँ पर रेगुलेट करना है। अभी 27 जनवरी को हमारे पीएम ने डिस्कशन किया वहाँ के हेड्स के साथ में, और last year national security adviser जो हैं उन्होंने भी अफगानिस्तान की सिक्योरिटी को लेकर के फाइव सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ में डिस्कशन किया। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारी इंगेजमेंट प्रेजेंट टाइम में थोड़ी मिनिमल है। उसका रीज़न ये है कि डायरेक्टली कनेक्टिविटी नहीं है हमारी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को लेकर के। ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं उनके नेम आपको पता होने चाहिए, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है प्रेजेंट टाइम में, अफगानिस्तान की वजह से भी न्यूज़ में है और वैसे भी इनको लेकर के काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन हो रहा है, क्योंकि इंडिया ने जब यहाँ पर फोकस करने की बात की तो चाइना ने काउंटर तरीके से यहाँ पर हमारे से पहले भी इन लोगों के साथ में डिस्कशन कर लिया। बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन हुआ कि जल्द ही 2030 तक उनका जो टारगेट है, जो भी ट्रेड है, उसको हम डबल कर देंगे। इंडिया की अगर हम डिपेंडेंसी देखें तो यहाँ पर जो ट्रेड है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, डायरेक्टली कनेक्टिविटी नहीं है इंडिया की। इंडिया चाहता है कि ईरान के थ्रू हम यहाँ पर कनेक्टिविटी बनाएं, इसीलिए इंडिया ने चाबहार पोर्ट डेवलप किया था, लेकिन जेसीपीओए एग्रीमेंट के थ्रू ईरान जो है उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगे और इंडिया जो है वो यूएस के खिलाफ ना जा करके वो जो चाबहार पोर्ट जो प्रोजेक्ट है उसको वहीं पर हमने स्टॉप कर दिया। इसके अलावा हम रेल और रोड के थ्रू फिर लास्ट में ईरान का यूज़ करते हुए ईरान के थ्रू, अफगानिस्तान के थ्रू सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ तक रीच बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब अगर इन सब कंट्रीज़ में अगर स्टेबिलिटी रहेगी तभी जाकर के हम सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ तक अपनी रीच बना पाएंगे। यहाँ पर इंडिया को इशू इसलिए भी लग रहा है कि जैसे ही अफगानिस्तान में यूएस ने अपनी आर्मी को रिमूव किया, चाइना अपनी तरफ से वहाँ पर इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करने लगा और आप सभी को पता है कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ का वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनके साथ में भी उन्होंने डिस्कशन करना स्टार्ट कर दिया। चाइना और पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान के ऊपर मेजरली फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए इंडिया को लगता है कि उन उन कंट्रीज़ के साथ में हमारे रिलेशन अच्छे रहेंगे तभी जाकर के हम अफगानिस्तान के ऊपर जो है या अफगानिस्तान के साथ में भी अपने रिलेशन बेहतरीन कर पाएंगे।
यहाँ पर जो आर्टिकल है इसमें अभी एक वीडियो रिलीज़ हो रहा है, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रहा है और उस वीडियो में यहाँ पर छत्तीसगढ़ का जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर कुछ लोग एक ओथ ले रहे हैं, विलेजर्स को एक ओथ लेते हुए दिखाया जा रहा है कि जो to implement an economic boycott of Muslim, Muslim का जो इकोनॉमिक बाइकआउट करने की यहाँ पर बात की जा रही है। इस चीज़ से यहाँ पर जो आर्टिकल है इसमें ये बताया गया है कि देखो एक तरीके की नई तरीके की अनटचेबिलिटी जो है वो हमारी सोसाइटी में पैदा की जा रही है। हमारे यहाँ पर कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे कम्युनिटी में कुछ ऐसे ग्रुप हैं जो यहाँ पर anti national, anti Hindu, love jihadist जैसे कुछ बाइकआउट करने की या कुछ ऐसे लेबल सर्कुलेट करने की कोशिश करते हैं जिससे हमारे अनअवेयर जो पॉपुलेशन है, अनअवेयर जो पीपल हैं, उनको अपनी तरफ इन्फ्लुएंस करने की भी वो कोशिश करते हैं। यहाँ पर आर्टिकल में राइटर का ये बोलना है कि जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का डिस्कशन चल रहा था तभी इस बात में बात की गई थी और आर्टिकल 14, 15 इसके अलावा 17 जो है वो रेगुलेट करता है कि किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। फिर भी हमारे यहाँ पर रिलीजन बेसिस जो डिस्क्रिमिनेशन पैदा किया जा रहा है उसकी वजह से हमारे इंडिया की जो ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इशू क्रिएट होगा। उसके लिए हम अभी देख भी रहे हैं कि बहुत सारे इंडेक्सेस एंड बहुत सारी जो रिपोर्ट्स हैं उसमें ये पब्लिश किया जा रहा है कि इंडिया जो है वो डेमोक्रेसी के नेम पर एक तरीके से ऑटोक्रेसी में कन्वर्ट होती जा रही है। तो यहाँ पर जो हमारी गवर्नमेंट है उनको इस तरीके के इशू को एक तरीके से रेगुलेट करने के लिए अपनी तरफ से कुछ कोशिश करनी चाहिए ताकि सोसाइटी में जो एक कन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है उसको रोका जा सके। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर कुछ डाटा दे रखे हैं। अभी 5 स्टेट्स में यहाँ पर इलेक्शन है तो उनको लेकर के ये बता रखा है कि अगर इन 5 स्टेट्स का अगर हम कंपैरिजन करें गोवा, मणिपुर, पंजाब, यूपी, उत्तराखंड का, तो यहाँ पर कौन से स्टेट में जो जस्टिस की डिलीवरी है वो इजी बेसिस पर होती है। तो यहाँ पर जब एक तरीके से सर्वे करवाया गया तो उसमें गोवा और मणिपुर जो है वहाँ पर बेटर सिस्टम है कि जो जस्टिस जो है उसकी जो डिलीवरी है वो इफेक्टिवली तरीके से दी जाती है। लेकिन उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो मोस्ट इन्फीरियर यहाँ की कंडीशन है, मतलब यहाँ पर जस्टिस लेना एक तरीके से बहुत ही मुश्किलात वाला काम है। और उत्तराखंड और पंजाब वाला जो स्टेट है वहाँ पर मिडिल वाले एरिया में मतलब कुछ चीज़ों के ऊपर आपको एक जस्टिस भी मिलेगा, कुछ के ऊपर आपको कुछ इशू भी देखने को मिलेंगे। Next important news page number 8 पर। पेज नंबर 8 पर जो फर्स्ट आर्टिकल है यहाँ देखिए, जम्मू एंड कश्मीर को लेकर के डिलिमिटेशन कमीशन बनाया गया। अब जो पैनल है आपको पता है कि रंजना देसाई जो फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज रही हैं, इसके अलावा इस पैनल में ये जो कमीशन बना था डिलिमिटेशन कमीशन, इसमें हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और स्टेट इलेक्शन कमिश्नर of Jammu and Kashmir ये इसमें शामिल थे। उन्होंने मिल करके ये डिसाइड किया कि वहाँ पर सेवन सीट्स बढ़ाई जाएंगी लेजिस्लेटिव असेंबली में, जिसमें सिक्स सीट जो है वो जम्मू वाले एरिया में, वन सीट जो है वो कश्मीर वाले एरिया में। इसके अलावा सिक्सटीन सीट को एससी और एसटी के लिए रिजर्व किया जाएगा। अब यहाँ पर लोकसभा के लिए फाइव सीट्स हैं और इन सभी को रिड्रॉ करने की बात कर रहा है ये पैनल। मतलब रिड्रॉ मतलब उनको नेम जो है उनको कुछ चेंजेस होगा, उनकी बाउंड्री में कुछ चेंजेस, कुछ एरिया घटाया जाएगा, कुछ एरिया बढ़ाया जाएगा। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो श्रीलंका के, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, श्रीलंका फॉरेन मिनिस्टर जो है वो इंडिया की विजिट पर आएंगे मंडे, आज इंडिया की विजिट पर आएंगे। हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, उनके साथ में मुलाकात करेंगे। लास्ट अगस्त में उनको अपॉइंट किया गया था एज श्रीलंकन फॉरेन मिनिस्टर, और उसके बाद में इंडिया में उनकी फर्स्ट विजिट है। अब यहाँ पर ये एक तरीके से गैस किया जा रहा है कि किन किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो बोला गया है कि देखो इंडिया जो इकोनॉमिक क्राइसिस में श्रीलंका को लड़ने में काफ़ी हेल्प कर रहा है, उसको लेकर के यहाँ पर डिस्कशन हो सकता है। इसके अलावा बिम्स्टेक की यहाँ पर अभी सबमिट होने वाली है, तो उसको लेकर के डिस्कशन हो सकता है। बिम्स्टेक क्या है? BIMSTEC Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation summit thirty March को यहाँ पर डिस्कशन होगा। और प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो श्रीलंका के पास में इसकी क्या है, जो पावर है या फिर जो मतलब एक तरीके से जो पोस्ट है कि वो लीडरशिप देंगे इस ग्रुप को, तो इसको लेकर के यहाँ पर डिस्कशन हो सकता है। बिम्स्टेक से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स अगर हम व्यू करें तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सबसे पहले 1997 में बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू इसको बनाया गया था। सबसे पहले तो जो हमारा जीएस पेपर टू जो है उससे आप इसको रिलेट कर सकते हो, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ देखिए, ये देखो 1997 में इसको फॉर्म किया गया था बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू। तो क्वेश्चन यहाँ से इस तरीके से आ जाएगा कि बैंकॉक डिक्लेरेशन जो है वो कौन से ग्रुप से रिलेटेड है। ओके, तो जब भी आप किसी ग्रुप की स्टडी करो तो जो भी इनडायरेक्टली वहाँ से फैक्ट्स हैं वो भी आपको रिलेट करने आने चाहिए। इसके स्टार्टिंग में फोर मेंबर्स थे। स्टार्टिंग में अगर हम देखें इसकी जो फर्स्ट समिट है वो थाईलैंड में हुई थी और इसके स्टार्टिंग में फोर मेंबर थे श्रीलंका, यहाँ यहाँ देखिए, हम्म, म्यांमार ने, ये देखिए, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका और थाईलैंड जो है वो उसके स्टार्टिंग में मेंबर थे। बाद में इसमें म्यांमार, नेपाल और भूटान जो है वो भी इसके मेंबर बन जाते हैं। आप सभी को पता है कि यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं वो साउथ एशिया और ये जो दो कंट्रीज़ हैं वो साउथ ईस्ट एशिया जो है उससे बिलोंग करते हैं, मतलब आसियान कंट्रीज़ के मेंबर हैं। तो यहाँ पर ये जो बिम्स्टेक ऑर्गेनाइजेशन है वो साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में एक तरीके से कोऑपरेशन बनाने का काम करता है। इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि इंडिया की जो लुक ईस्ट पॉलिसी जो है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। आसियान ग्रुप में भी अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए ये जो ग्रुप है बिम्स्टेक जो ग्रुप है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके जो सेवन मेंबर्स हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कुछ बेसिक फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो वर्ल्ड की 22% जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पर बिम्स्टेक ऑर्गेनाइजेशन में रहती है। जीडीपी में अगर हम बात करें तो 2.7 ट्रिलियन की यहाँ पे जीडीपी है। वर्ल्ड में जितना भी ट्रेड होता है उसका वन फोर्थ जो है वो हर साल बे ऑफ बंगाल से होता है। यहाँ पर सिक्स एरिया के ऊपर फोकस किया जाता है और वो जो एरिया है trade, technology, energy, transport, tourism and fisheries, इनके ऊपर यहाँ पर फोकस किया जाता है। ये इंडिया के लिए इसका इंपॉर्टेंस है। ये जो भी नोट्स हैं वो आपके साथ में शेयर कर दिए जाएंगे Telegram channel volcano IAS academy पर। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, हाँ इसी आर्टिकल में यहाँ पर बताया गया है कि और किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन हो सकता है। एक यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ट्रोलिंग जो है, डीप ट्रोलिंग या फिर बॉटम ट्रोलिंग जो है उनके ऊपर भी डिस्कशन हो सकता है। अभी हमने कुछ इशू देखा ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को कि श्रीलंका ने फिफ्टी इंडियन फिशरमैन को यहाँ से रिलीज़ किया है। लास्ट ईयर दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में श्रीलंकन नेवी ने हमारे कुछ फिशरमैन हैं उनको कैप्चर कर लिया था, फिर बाद में डिस्कशन के बाद में उनको छोड़ दिया गया। लेकिन अगर हम देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा इशू है, बार बार यहाँ पर टेंशन देखने को मिलती है क्योंकि इंडिया के जो फिशरमैन हैं वो पाक स्टेट में जो एक तरीके से बॉर्डर शो कर रखी है वहाँ पर जाकर के ओवर फिशिंग करते हैं, बॉटम ट्रोलिंग करते हैं। इसकी वजह से जो भी रिसोर्सेज हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा सी को लेकर के भी क्लैश क्रिएट हो सकता है इंडिया और श्रीलंका के बीच में। ओके, तो इन इशू को हम क्या कर सकते हैं, सोल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, इनके ऊपर डिस्कशन हो सकता है। यहाँ पर जो आर्टिकल है उसमें एक तरीके से जनरल अवेयरनेस के लिए यहाँ पर ये बताया गया है कि जब भी कोई डिस्कशन होता है, कोई इशू क्रिएट होता है, तो हमारी जो गवर्नमेंट है वो नेशनल सिक्योरिटी का नेम लेकर के बहुत सारे पॉइंट्स को रूल आउट करने की या उनको ख़त्म करने की कोशिश करती है। जैसे कि पिगेसस स्पाईवेयर को डिस्कशन जब सुप्रीम कोर्ट में चल रहा तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि ये नेशनल सिक्योरिटी का मुद्दा है, इसको हम ओपनली डिस्कशन नहीं कर सकते। लेकिन बाद में ये बोला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि आप हर चीज़ को नेशनल सिक्योरिटी का नाम लेकर के हर चीज़ से अपने आप को पीछे नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, यहाँ पर लता मंगेशकर जी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर शो कर रखे हैं पेज नंबर नाइन पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है यहाँ देखिए, हम्म, उनके बारे में बता रखा है कि अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को उनका जन्म हुआ था। दीनानाथ मंगेशकर एक क्लासिकल सिंगर और थिएटर पर्सनैलिटी थे और उनकी मदर का नाम था सेवंती, उनके फादर का नाम दीनानाथ मंगेशकर। उनके जब जन्म हुआ, उनका जब बोर्न हुआ तो उनका नेम था हेमा। बाद में उनके फादर के एक प्ले था भावबंधन, भावबंधन में एक कैरेक्टर था लतिका, उसी के नाम पर उनका, उसी लतिका कैरेक्टर के नाम पर बाद में इनका नाम लता रखा जाता है।
इन्होंने फाइव ईयर में डेब्यू कर लिया था स्टेज के ऊपर और इसके अलावा नाइन ईयर ओल्ड जब लता थी तब उन्होंने नारद में, नारद एक प्ले था, उसमें नारद का रोल प्ले किया था। 1942 में लता मंगेशकर जी ने सबसे पहले मराठी मूवी के लिए, जिसका नाम था कृति हसाल, उसके लिए गाना गाया था। लास्ट में हालांकि ये जो गाना है वो फाइनल कट के बाद में इसको ड्रॉप कर दिया गया था। 1945 में वो मुंबई मूव कर जाती हैं और उनको फर्स्ट ब्रेक मिल जाता है। सॉन्ग एक मूवी आती है दिल मेरा तोड़ा, इसको लेकर के एक मूवी है मजबूर मूवी 1948 की, इस मूवी में उनका फर्स्ट गाना आता है। इसके बाद में उनके कुछ अवार्ड्स की बात कर लेते हैं तो उनको she received multiple national film awards. 1969 में, 69 में पद्म भूषण मिलता है, 1999 में पद्म विभूषण मिलता है, 2001 में भारत रत्न उनको दिया गया, 1989 में दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया। इसके अलावा 2009 में फ्रांस का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो भी उनको दिया गया था। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट उनके मेमोरेबल सॉन्ग्स हैं, प्लेलिस्ट है उनकी यहाँ पर शो कर रखी है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज भी बहुत ज़्यादा बार उनको सुना जाता है। Next important news page number 11 पर, फॉरेन पेज पर। यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो यूएन ने अभी कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली नॉर्थ कोरिया को लेकर के कि नॉर्थ कोरिया जो है वो रेगुलर अपनी न्यूक्लियर प्रोग्राम को रेगुलेट कर रहा है, किसी भी तरीके का रिस्ट्रिक्शंस का उनके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं है। वो रेगुलर अपनी यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है, जो अपने प्रोग्राम्स हैं, उनको रेगुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है अफ्रीकन यूनियन को लेकर के। अफ्रीकन यूनियन एक ऑर्गेनाइजेशन है और इस ऑर्गेनाइजेशन में अभी डिस्कशन हुआ कि इसके जो बहुत सारे जो मेंबर्स हैं उनमें प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो मिलिट्री रूल इंप्लीमेंट हो रहा है, जिसकी वजह से कुछ कंट्रीज़ को यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है। तो यहाँ पर जो अभी अफ्रीकन यूनियन की मीटिंग हुई उन्होंने ये बोला कि यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे जो भी मेंबर्स हैं उनमें ये जो एक तरीके की वेव देखने को मिल रही है, जो मिलिट्री रूल की वेव देखने को मिल रही है, वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करेगी यहाँ पर डेमोक्रेसी को। अफ्रीकन यूनियन की अगर हम बात करें तो अफ्रीकन यूनियन जो है वो एक कॉन्टिनेंट ऑर्गेनाइजेशन है। देखो जब भी किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जब इस तरीके के स्पेसिफिक वर्ड यूज़ किए जाएँ वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कॉन्टिनेंटल यूनियन मतलब अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसी में इसके मेंबर्स हैं। 55 इसके मेंबर स्टेट हैं, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही ये सिचुएटेड है। इसके अलावा 1999 में सिर्टे डिक्लेरेशन के थ्रू इसको बनाया गया था और 2002 में इसको लॉन्च किया गया डरबन साउथ अफ्रीका में। 2001 में इसको फाउंड किया गया था अदीस अबाबा इथियोपिया में। इसको बनाने का मेन कारण ये था कि 1963 में जो ऑर्गेनाइजेशन था, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकी अफ्रीकन यूनिटी, उसको रिप्लेस करके ये नया ऑर्गेनाइजेशन को बनाना था। ओके, तो यहाँ पर ये बता रखा है कि ये कंट्री जो है उनको सस्पेंड कर दिया गया है क्योंकि यहाँ पर इशू चल रहा है मिलिट्री रूल को लेकर के।
यहाँ पर चाइना और पाकिस्तान को लेकर के क्या डिस्कशन हुआ उसके बारे में बता रखा है कि अभी जो ओलंपिक गेम स्टार्ट हुए उसमें यहाँ पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने पार्टिसिपेट किया। तो यहाँ पर डिस्कशन हुआ है सीपीसी प्रोजेक्ट को लेकर के, यूनि कश्मीर वाले इशू को लेकर के, वन चाइना पॉलिसी को लेकर के। चाइना ने अपनी तरफ से बोला है कि जो भी हमारे यहाँ पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि हमारे राइट्स को वायलेट किया जा रहा है लोगों के, उन सभी में आप हमारा साथ दोगे। इन सारे पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन हुआ है। तो ये आज का हमारा the Hindu का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank.